नमस्कार दोस्तों, Diksha ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मौसम बदल रहा है और ऐसे में चाय के साथ कुछ न कुछ खाने का मन कर ही जाता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही कम तेल में बनने वाली नमकीन। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनेगी, सभी को बहुत पसंद आएगी और बच्चों को भी पसंद आने वाली है ये नमकीन। और ये नमकीन बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बस मिनटों में ही बनकर तैयार हो जाती है। बहुत ही टेस्टी पोहा चिवड़ा बनाने के लिए सबसे पहले रखेंगे गैस पर एक कढ़ाई। यहाँ पर मैंने लिया है तीन कटोरी पोहा। ये जो पतला वाला पोहा आता है वो लिया है मैंने, ज़्यादा जो मोटा आता है वो नहीं लिया है, उससे नमकीन अच्छी नहीं बनती है। और इसको मैंने किचन टॉवल से अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब लो मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे हमें पोहे को सेकना है कि इसका कलर ज़्यादा चेंज ना हो। थोड़ी देर बाद आप जब देखेंगे तो पोहे की साइज़ कम हो जाएगी, पोहा सिकुड़ने लगेगा और कुरकुरा सा हो जाएगा। पोहे से बनी नमकीन बहुत ही टेस्टी होती है और ये हेल्दी भी होती है और घर में बनाने से ये सस्ती भी पड़ती है। आप देख सकते हैं कि पोहा धीरे धीरे सिकुड़ रहा है। ध्यान रखें फ्लेम को लो मीडियम रखें, पोहा जलना नहीं चाहिए। पोहा बहुत ही जल्दी सिक जाता है, तो अगर फ्लेम को तेज़ रखेंगे तो पोहा जल जाएगा। ये देखिए बहुत ही जल्दी पोहा सिक गया, क्रिस्पी भी हो गया, हल्का सा कलर चेंज हुआ है। अब इसे ज़्यादा इसे नहीं सेकना है, नहीं तो ये टूटने लगेगा। गैस को बंद कर देंगे और इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे, जिससे ये थोड़ा ठंडा हो जाए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये और भी क्रिस्पी हो जाएगा। जब तक पोहा ठंडा हो रहा है तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। फिर से गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल। तेल को हल्का सा गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया है तो अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी मूंगफली। ये मैंने कच्ची मूंगफली ली है तो इन्हें हम थोड़ा सा भून लेंगे। मूंगफली में प्रोटीन, फाइबर, कैल्शियम, आयरन पाया जाता है। हम इस पोहा चिवड़ा में जो भी चीज़ें डाल रहे हैं वो एकदम हेल्दी और बहुत ही टेस्टी भी है, साथ में ही प्रोटीन से भरपूर है। तो मूंगफली को मीडियम फ्लेम पर इस तरह से चलाते हुए भून लेंगे और यहीं पर हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच राई। राई के दाने यहीं पर चटक जाएंगे मूंगफली के साथ, इसको भी भून लेंगे। मूंगफली हल्की सी भुन गई है तो अब हम इसमें डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च। अब नमकीन बना रहे हैं तो थोड़ी चटपटी होनी चाहिए, तो यहीं पर हम हरी मिर्च डाल देंगे। यहीं पर हम डाल देंगे थोड़े से करी पत्ता, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अगर नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। और मीडियम फ्लेम पर इस तरह से चलाते हुए मिर्च और कड़ी पत्ता को भी थोड़ा सा कुरकुरा होने तक भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आठ दस काजू, जिन्हें मैंने दो टुकड़ों में काट लिया है। कुछ सेकंड काजू को भी इस तरह से सेक लेंगे।
अब हम इसमें डाल देंगे 8-10 बादाम। बादाम को मैंने दो टुकड़ों में काट लिया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। आपको अगर नहीं पसंद है तो ना डालें, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब साथ में इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच खरबूजे के बीज और साथ में इसमें हम डालेंगे एक कटोरी नारियल। ये मैंने सूखा नारियल लिया है जिसे पतला पतला काट लिया है। बहुत ही बढ़िया लगता है इस नमकीन में नारियल। इस नमकीन में ये नारियल मेन चीज़ है, तो सूखा नारियल आप ज़रूर डालें। इस नमकीन की खास बात यह है कि इस नमकीन में आपको जो चीज़ें नहीं पसंद है वो ना डालें, या फिर कोई भी सामान आपको कम या ज़्यादा करना है तो वो भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ें अच्छे से सिक गई हैं, थोड़ी क्रिस्पी सी हो गई हैं, हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। तो अब लास्ट में हम इसमें डालेंगे दो चम्मच किशमिश। ये भी ऑप्शनल है, अगर आपको किशमिश नहीं पसंद है तो ना डालें, लेकिन किशमिश से हीमोग्लोबिन बढ़ता है और ये बहुत ही हेल्दी होती हैं। किशमिश को लास्ट में इसलिए डालेंगे क्योंकि किशमिश जल्दी सीख जाती हैं तो ये काली ना पड़ जाए। किशमिश को भी हल्का सा भून लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नमक, एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर जिससे नमकीन में अच्छा सा कलर आ जाए, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप अगर बिना मिर्ची के बनाना चाहें तो बना सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को लो फ्लेम पर मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनती है ये नमकीन। मार्केट में बहुत ही महंगी मिलती है, तो इस तरह से आप सस्ते में और शुद्ध नमकीन घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। बच्चे हों या बड़े हों, सभी को ये नमकीन बहुत पसंद आएगी। तो अब हम कर देंगे गैस को बंद और हमने जो पोहा रखा था इसे उसमें डाल देंगे और हल्के हाथों से करेंगे मिक्स। सारी चीज़ों को मिक्स होने के बाद बहुत ही अच्छा कलर आएगा। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही बढ़िया पोहा चिवड़ा बना है। अब हम इसको थोड़ा सा खट्टा मीठा फ्लेवर देने के लिए डालेंगे इसमें दो चम्मच पिसी हुई चीनी। आपको अगर ना पसंद हो तो ना डालें, नमकीन खट्टी मीठी ही अच्छी लगती है। चीनी को कर लेंगे अच्छे से मिक्स। इसको आप एक बार बनाकर किसी एयर कंटेनर में भर के दो महीने तक खा सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है और एक चम्मच तेल में पूरी नमकीन बनकर तैयार हो जाती है। तो आप भी ये सुपर टेस्टी नमकीन ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी। तो ये लीजिए हमारी poha chivda namkeen बनके तैयार है।
बहुत ही बढ़िया नमकीन बनी है। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल Diksha ki rasoi को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन वाला बटन भी दबा लें ताकि सबसे पहले मेरे वीडियो आप तक पहुंच सके। मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।